तो बात करेंगे स्कॉर्पियो वालों के लिए अभी मई का महीना कैसा बीतेगा। जो कुंडली अभी आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये कुंडली मई के हिसाब से ही तैयार की गई है। फिर भी गोचरीय स्थितियों में परिवर्तन के कारण आपको कुछ ग्रहों की स्थितियों में परिवर्तन जरूर देखने को मिल सकते हैं। तो सबसे पहले देखेंगे हम गोचर को, इसके बाद कुंडली के हिसाब से आगे बढ़ेंगे। बात करें सबसे पहले अगर यहाँ हम सूर्य की, तो सूर्य 15 मई तक मेष राशि में गोचर करेंगे, इसके बाद ये वृषभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। बुध का गोचर 14 मई तक वृषभ में होगा और ये वक्री भी रहेंगे 14 मई तक, और उसके बाद ये मार्गी होंगे। तो इनका गोचर लगभग इस मंथ में वृषभ में ही रहेगा, क्योंकि 14 मई तक तो ये वक्री होने जा रहे हैं, उसके बाद ये मार्गी भी होंगे। शुक्र मिथुन राशि में गोचर करेंगे इस मंथ में। मंगल 10 मई से कर्क में प्रवेश करेंगे और यहाँ ये नीच की स्थिति में आ जाएंगे। गुरु अभी मेष में गोचर कर रहे हैं, शनि कुंभ में गोचर कर रहे हैं, चंद्रमा 1 मई को सिंह राशि में रहेंगे, Rahu मेष में गोचर कर रहे हैं और Ketu तुला में। तो ये गोचरीय स्थितियां हैं जहां पर आप ये देख सकते हैं कौन सा ग्रह कहाँ गोचर कर रहा है। अब अगर हम बात करें यहाँ सबसे पहले तो आपके लग्नेश को ही ले लेते हैं। आपके लग्नेश बनते हैं मंगल, और मंगल आपके छठे घर के भी स्वामी, इनका गोचर हो रहा है आपके नाइन्थ हाउस में। नाइन्थ हाउस में जब इनका गोचर हो रहा है तो आपको अपनी स्टडी से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं फिलहाल, और आपको ये डिसाइड करने में प्रॉब्लम हो सकती है कि अब आप अपनी हायर स्टडीज़ में क्या कुछ करें, आगे किस प्रकार से अपनी स्टडीज़ को प्लान कर सकते हैं। और यहाँ जो मंगल का ये जो प्लेसमेंट बन रही है इस मंथ में, उस वजह से कहीं ना कहीं आपके रिश्ते आपके फादर के साथ प्रभावित होंगे। तो आपके फादर के साथ थोड़ी बहुत आपकी अनबन हो सकती है। साथ ही देखा जाए तो मंगल जो कि लग्नेश भी है, लग्नेश होने की वजह से आप कोई ऐसी ट्राई कर सकते हैं, कहीं कोई लंबी यात्रा की आप ट्राई कर रहे हो और वो आपकी असफल रहे, तो आपके लग्नेश यहाँ अब नीच की स्थिति में आ रहे हैं। इसलिए कोई भी डिसीजन लेने से पहले आप अच्छे से उसको एनालाइज जरूर कर लें, क्योंकि शायद कोई गलती आपसे हो सकती है और बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन का शिकार होकर आप कोई भी जल्दबाजी में डिसीजन लेने की कोशिश ना करें। साथ ही देखा जाए तो मंगल यहाँ से आपके 12वें भाव को प्रभावित करेंगे और आपके जो थर्ड हाउस है उस पर भी इनकी दृष्टि है। तो ऐसे में देखिए कोई भी ऐसा कदम आप ना उठाएं, कोई गलत कदम या फिर आक्रामकता के साथ आप कोई काम ना करें बहुत ज़्यादा। इसके अलावा रिस्क टेकिंग जो एबिलिटी है आपकी वो इससे ज़रूर बढ़ेगी, लेकिन रिस्क भी आपको सही डायरेक्शन में लेना चाहिए। अब हम बात करें यहाँ पे तो आगे बढ़ते हैं, गुरु के बारे में बात करते हैं। गुरु के बारे में अगर देखा जाए तो गुरु आपकी कुंडली में पंचमेश और सेकंड हाउस के स्वामी, वो अभी गोचर कर रहे हैं छठे घर में। छठे घर में इनका गोचर हो रहा है। तो देखिए अगर कोई केस मुकदमा, कोई विवाद वगैरह चल रहा है, कहीं से आपने कोई लोन वगैरह लिया, अभी फिलहाल आपको उस पर फोकस करना चाहिए। आपका जो लोन है इतना इजी नहीं चुक पाएगा अगर आपने लोन ऑलरेडी ले रखा है तो। या फिर देखा जाए तो फैमिली का अगर कोई इश्यू आ रहा है फिलहाल तो वो भी अभी पेंडिंग रहेगा।
तो कोशिश कीजिएगा यहाँ पर जल्द से जल्द अपने कोई भी इश्यू इस प्रकार के आ रहे हैं उनको निपटाने की। साथ ही ये आपके वर्क प्लेस पे गुरु का गोचर हो रहा है, ऐसे में कार्य क्षेत्र, कार्यस्थल को लेके कुछ परेशानियां, कलीग्स को लेके कुछ परेशानियां हो सकती हैं, कुछ स्ट्रगल्स देखने को मिल सकते हैं काम में, और काम जो आप कर रहे हैं वहाँ पे जो कंडीशंस है वो आपके फेवर में नहीं होंगी। साथ ही अपने डेली रूटीन को मेंटेन करिएगा बहुत अच्छे से। और जो लोग इसमें फंसे हुए हैं, बहुत बार ऐसे लोग जो कि कोई विवाद में फंस जाते हैं या किसी भी प्रकार के केस मुकदमे में फंसे हुए हैं, उन लोगों को अभी भी काफ़ी ज़्यादा टाइम यहाँ से लग सकता है। इसके अलावा ये जो गुरु का गोचर है, क्योंकि गुरु डायरेक्टली आपके वो टेंथ हाउस को भी देख रहे हैं, इस वजह से आपका कैरियर तो ये प्रभावित करने वाले हैं और पंद्रह तारीख तक तो सूर्य भी यहाँ पर Rahu और गुरु के साथ ही रहने वाले हैं, इस वजह से इसका जो सीधा-सीधा असर है आपके करियर पर भी पड़ेगा। अब सूर्य यहाँ से आपके बारहवें भाव को भी देखेंगे और ये तीनों ही ग्रह वैसे आपके बारहवें भाव को देखेंगे, तो आपकी जो लाइफ की स्पिरिचुअल साइड है, आपका जो बेडरूम का सुख है, आपका जो रिलेशनशिप का सुख है, वो भी कहीं ना कहीं यहाँ प्रभावित होगा। साथ ही साथ ये मंथ में आप ये भी देखेंगे कि आप काफ़ी स्पिरिचुअल होते जा रहे हैं धीरे-धीरे, और कुछ पूजा पाठ करने में या स्पिरिचुअल कार्यों में आपकी रुचि है वो ज़्यादा बढ़ेगी। इसके बाद हम देखें तो यहाँ गुरु क्योंकि पंचमेश भी बनते हैं, पंचमेश बनने की वजह से आपको स्टडीज़ में कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं अगर आप स्टूडेंट हैं तो। साथ ही अगर आपका किसी से कोई प्रेम संबंध है तो उसको लेके कोई ना कोई विवाद हो सकता है, किसी छोटी-छोटी बात पे कभी-कभी किसी से विवाद हो जाता है, तो इस प्रकार के आपको इश्यूज देखने को मिल सकते हैं। साथ ही संतान से रिलेटेड कुछ ऐसे इश्यूज जहाँ पे आपको पैसा खर्च करना पड़े बहुत ज़्यादा या संतान की हेल्थ का कोई इश्यू आ सकता है। इसके बाद बात करेंगे शनि के बारे में। शनि जो कि थर्ड और फोर्थ लॉर्ड बनते हैं, फोर्थ हाउस में इनका गोचर हो रहा है और फोर्थ में ये अपने खुद के घर में गोचर कर रहे हैं, तो यहाँ आपके करियर पर भी इनका सीधा-सीधा डायरेक्टली प्रभाव पड़ रहा है। तो करियर में अभी देखिए, अगर आप कोई जॉब वगैरह के लिए प्लान कर रहे हो, फिलहाल ये लगभग एक साल तक का समय आपको काफ़ी अच्छा आया है। गुरु का गोचर जो कि आपके सिक्स्थ में आ रहा है, उस वजह से आपको गुरु यहाँ पर कृपा जरूर करेंगे, लेकिन शनि का जो एस्पेक्ट है उसको आप इग्नोर नहीं कर सकते। तो कुछ डिलेज अभी भी सामने आ सकते हैं कार्यों में, कुछ बहुत ज़्यादा डिले तो नहीं बोलेंगे, बट कुछ ऐसे काम जहाँ पे प्रमोशन वगैरह रुक जाते हैं लोगों के, या ज्वाइनिंग वगैरह रुक जाती है, या कभी-कभी आपके अगर सैलरी में इंक्रीमेंट अगर लगता है तो वो रुक जाता है। तो इस प्रकार के कुछ काम आपके अभी भी अटके हुए रह सकते हैं। साथ ही शनि का एस्पेक्ट भी क्योंकि आपके छठे घर पे है तो आपका फिर भी वर्क प्लेस फिर भी प्रभावित होगा, कलीग्स के साथ रिलेशनशिप आपके कैसे हैं वो प्रभावित होंगे। तो यहाँ आपको ये देखना जरूरी है कि आप कितना अलर्ट है अपने काम को लेके, कितना आप हार्डवर्क कर सकते हैं। अब शनि का जो एस्पेक्ट है वो आपके लगन पे भी है, लगन पे एस्पेक्ट होने की वजह से कहीं ना कहीं आपकी मेंटलिटी को वो प्रभावित करेंगे।
आपकी शारीरिक क्षमता प्रभावित होगी, तो इन सब पर शनि का असर पड़ेगा। इसके बाद हम यहाँ आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं शुक्र के बारे में। शुक्र का गोचर हो रहा है आपके अष्टम भाव में। शुक्र आपके सेवंथ लॉर्ड और बारहवें घर के स्वामी होकर वो अष्टम में गोचर कर रहे हैं और यहाँ पे बुध और शुक्र का राशि परिवर्तन हो रहा है इस मंथ में, तो ये काफी खास रहने वाला है। अब शुक्र आपके क्योंकि अष्टम में गोचर कर रहे हैं, तो शुक्र का अष्टम में गोचर करने से देखिए जो मैरिड लाइफ का जिस प्रकार का सेटिस्फेक्शन या जिस प्रकार का सुख आप लोगों को मिलना चाहिए उसमें कोई ना कोई आपको कमी देखने को मिलेगी। पार्टनर के अलावा भी आपके किसी ना किसी से कोई अट्रैक्शन होना या रिलेशनशिप वगैरह बनने के सडनली चांसेस बन सकते हैं। इसके अलावा आपको बिजनेस में काफ़ी अच्छा ये समय रहेगा इस मंथ का। बिजनेस में काफ़ी ज़्यादा आप अर्निंग कर सकते हैं। बिजनेस अगर आपका है, चाहे वो पार्टनरशिप का है, चाहे आप सिंगल हैंडेडली उसको कर रहे हैं, तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर आपको उसमें मुनाफा मिल सकता है। अब आपका कोई कंसल्टिंग का अगर बिजनेस है या वीनस से रिलेटेड भी अगर कोई बिजनेस है तो दोनों में ही आप अच्छा कर सकते हैं। साथ ही नई पार्टनरशिप के कुछ आपको मौके मिलेंगे। साथ ही बुध का गोचर जो कि आपके सेवंथ हाउस में हो रहा है, उस वजह से पार्टनर के साथ थोड़ी सी स्पेस में क्लैरिटी जरूर रखिएगा और किसी भी बात पे आप मिसकम्युनिकेशन ना होने दें तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। इसके अलावा शुक्र जो कि गोचर कर रहे हैं अष्टम में, अष्टम में गोचर करते हुए आपके इन-लॉज से आपके अच्छे संबंध को दिखाते हैं। इसके अलावा शुक्र का एस्पेक्ट रहेगा सेकंड हाउस पे, तो कहीं ना कहीं कुछ अच्छे भोजन की तलाश में आप इस मंथ में रह सकते हैं। साथ ही यहाँ पे एक हाई स्टैंडर्ड की पार्टी को ही आप एंजॉय कर सकते हैं अपनी फैमिली के साथ मिलके। और ये शुक्र आपको धन संबंधी तो फायदा करने ही वाले हैं और काफ़ी कुछ आप अपनी फैमिली के साथ शेयर कर सकते हैं। अपना आप कोई भी ऐसा कोई प्रोग्राम बना सकते हैं फैमिली के साथ मिलके जिसको आप सब लोग एंजॉय करें। इसके बाद हम यहाँ देखें तो शुक्र बारहवें घर के भी स्वामी, बारहवें घर के स्वामी होने की वजह से कुछ हद तक पार्टनर के साथ आपको कुछ इश्यूज आ सकते हैं, जैसे कि हेल्थ वगैरह के कोई इश्यूज आना या सडनली उतार चढ़ाव उनकी हेल्थ में आना, इस प्रकार के आपको चीज़ें देखने को मिल सकती हैं। इसके बाद बात करेंगे बुध के बारे में। बुध का गोचर हो रहा है वृषभ में और वह वक्री स्थिति में रहने वाले। तो वक्री स्थिति में जब ये रहने वाले हैं, डिसीजन मेकिंग में थोड़ी बहुत आपको प्रॉब्लम्स आएंगी, कुछ चीज़ों को एनालाइज करने में आप लेट हो जाएंगे। इसके अलावा पार्टनर के साथ स्पीच का कम्युनिकेशन, जैसे कि मैंने बोला, काफ़ी अच्छा आपको क्लैरिटी रखना जरूरी होगा और मिसकम्युनिकेशन अगर होता है तो उससे आपको दिक्कत आ सकती है। साथ ही बुध अष्टमेश है, अष्टमेश होने की वजह से कुछ हद तक आपको अगर पार्टनरशिप आपने किसी काम में कर रखी है, वहाँ पे कुछ आपके अपने पार्टनर्स के साथ मिसकम्युनिकेशन के चांसेस बनते हैं, लेकिन आपको आपके बिजनेस से काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट होने के या धन आने के चांसेस भी बन रहे हैं और पार्टनर की तरफ से भी यहाँ पर एक मदद मिलती हुई दिखती है, क्योंकि बुध है वो लाभ स्थान के भी स्वामी है, इस वजह से आपको पार्टनर से भी यहाँ पर फायदा काफ़ी मिल सकता है।
इसके साथ ही बुध आपके लगन को देख रहे हैं। बुध जब आपके लगन को देख रहे हैं तो आप चीज़ों को एनालाइज कीजिएगा बहुत अच्छे से और प्रॉपर डिसीजन लीजिएगा, क्योंकि बुध वक्री भी रहने वाले हैं। इस वजह से कई कई बार ऐसा होगा जब आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शंस होंगे सेलेक्ट करने के लिए, बट आप उनमें से कोई ऑप्शंस फाइनली सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे। इसके बाद हम बात करेंगे चंद्रमा के बारे में। चंद्रमा जो कि नाइन्थ लॉर्ड है, उनका शुरुआत में इस महीने में गोचर रहेगा आपके टेंथ हाउस में। ये टेंथ हाउस का गोचर कहीं ना कहीं आपको इस मंथ की शुरुआत में कुछ डिसीजन मेकिंग में डिले करवा सकता है। साथ ही कैरियर की चिंता, जॉब की चिंता आप लोगों को ज़्यादा रह सकती है। आपके बॉस के साथ संबंध तो इस मंथ के स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छे ही रहेंगे, लेकिन कुछ हद तक आप इमोशनल ज़्यादा रहेंगे अपने काम को लेकर। साथ ही अब हम आगे बढ़ते हैं यहाँ से और बात करते हैं चंद्रमा के बाद अब सूर्य के बारे में। सूर्य जो कि टेंथ लॉर्ड बनते हैं, इनका गोचर होगा पंद्रह तारीख तक आपके सिक्स्थ हाउस में। सिक्स्थ हाउस में जब ये रहेंगे तो गुरु और Rahu के साथ भी रहने वाले। ऐसे में देखिए आपके कलीग्स के साथ कुछ मनमुटाव होने के चांसेस रह सकते हैं। आप अपने आप को बॉस मानने लगे अपने कार्यस्थल पे, ऐसा कुछ हो सकता है। साथ ही ये स्थिति कहीं ना कहीं आपके जो बॉस है उनके साथ भी कभी-कभी आपका मनमुटाव करवा सकती है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा अलर्ट रहना होगा। अपना कार्यस्थल अगर आपको चेंज करना है तो फिलहाल आप विचार कर सकते हैं। सूर्य का एस्पेक्ट बारहवें भाव पे भी रहेगा तो कुछ हद तक आपके आपके पार्टनर से रिलेशनशिप वगैरह या आपका फॉरेन से अगर कोई संबंध है तो वो सब प्रभावित होंगे। साथ ही सूर्य उसके बाद आ रहे हैं आपके सेवन्थ हाउस में। सेवन्थ हाउस में जब ये आ रहे हैं तो आपके लिए काफ़ी अच्छी स्थिति को वो दर्शाते हैं। आप अगर साथ साथ में अपना जॉब या फिर बिजनेस दोनों ही कर रहे हैं तो दोनों में ही ये फायदा दिखाते हैं, लेकिन कुछ हद तक आपका जो पार्टनर होगा आपके ऊपर ज़्यादा हावी होने की कोशिश करेगा जब सेवन्थ हाउस में सूर्य आ जाएंगे। तो इनका ये गोचर वृषभ में पंद्रह मई के बाद ही होगा। अब सूर्य जो कि आपके लगन को भी देखेंगे, लगन को देखने से आप अगर देखिए राजनीति में हैं या आप कोई ऐसी सोशल सर्विस में है तो आपको फायदा मिल सकता है। आपके पिता से आपको कोई बड़ी मदद इस दौरान मिल सकती है जब सूर्य वृषभ में आ जाएंगे। अब सूर्य जो कि टेंथ लॉर्ड है, अब इनका टेंथ लॉर्ड होने का अब यहाँ जब गोचर होगा तो ये प्रभाव आपके ऊपर डायरेक्टली पड़ेगा और लगन को क्योंकि देख ही रहे, इस वजह से आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ने के साथ साथ आपका कोई प्रमोशन वगैरह होने का या कोई बहुत बड़ा आपका एग्जाम क्लियर होने का या बहुत बड़ा कोई आपको पद मिल जाने का ऐसा चांसेस बनता है। तो सूर्य की स्थिति लगभग हम माने सेवन्थ हाउस में वो आपके इंडिविजुअली अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छी रहने वाले। तो ऑलमोस्ट अभी हम सब ग्रहों के बारे में चर्चा कर चुके हैं। अब Rahu Ketu के बारे में तो कोई चर्चा नहीं करेंगे। Rahu Ketu का गोचर वाला जो मेन का इनका गोचर रहेगा उसका वीडियो आप प्लेलिस्ट में चेक करके देख सकते हैं। अब कुछ अच्छे और खराब दिनों की बातें आप लोगों के लिए कर लेते हैं। तो अगर स्कॉर्पियो के लिए देखा जाए इस मंथ में काफ़ी अच्छे दिन जो निकल के आ रहे हैं आठ, नौ, उसके बाद उन्नीस, बीस और चौबीस से अट्ठाईस तारीख तक के ये कुछ दिन आपके लिए बहुत अच्छे निकल के आ रहे हैं इस मंथ में।
तो आप इन दिनों में अपना कोई काम जो इजीली नहीं हो पा रहा है, जिसमें काफ़ी हार्डवर्क आपको करना पड़ रहा हो, जिसमें आपको काफ़ी सारी परेशानियाँ झेलनी पड़ रही हो, उन कामों को आप इन दिनों में ट्राई अवश्य करें। इसके बाद कुछ खराब दिनों की अगर हम बात करें तो चंद्रमा का गोचर जब एरीज में होगा तो 17 और 18 तारीख को ये दो दिन आपको काफ़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ सकती है। काफ़ी किसी के साथ कोई विवाद हुआ है या कोई झगड़ा वगैरह कुछ ऐसा हुआ है तो आपको नुकसान हो सकता है। साथ ही 17 और 18 को अगर कोई कोर्ट केस वगैरह आपका चल रहा है तो उसमें आपको नुकसान होने के चांसेस बन सकते हैं। साथ ही आपको मानसिक चिंता बहुत ज़्यादा 17 और 18 को रहेगी। चंद्रमा का गोचर जब मिथुन में होगा 21, 22 और 23 तारीख को, ये दौरान आपको मानसिक तनाव की ज़्यादा संभावना है, मन में थोड़ा फियर सा रहेगा। आपको सडनली कोई बहुत बड़ा धन लाभ इन तीन दिनों में हो सकता है। चंद्रमा का गोचर जब तुला में होगा 4, 5 तारीख और 31 तारीख को, तो ये तीन दिन ऐसे हैं जो आपको विशेष सावधानी के साथ बिताने होंगे। इन तीन दिनों में कोई बड़ा लॉस आपका या फिर हेल्थ का कोई बहुत बड़ा इश्यू हो सकता है। तीन दिनों में आपको कोई मेजर डिसीजन लेना, कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन आपको आपकी लाइफ का लेना है तो वो आपको टालना चाहिए। तो फिलहाल वीडियो देखने के लिए आप लोगों को धन्यवाद।